असलामु अलेकूम वीवर्स मैं हूँ आलिया अख्तर और आज मैं आप लोगों के लिए रमजाने स्पेशल ब्रेट पार्सल की रेसिपी लेकर आई हूँ तो चली आएए देर ना करते हुए जल्दी से सीख लेते हैं कि ब्रेट पार्सल बनाते कैसे हैं ब्रेट पार्सल बनाने के लिए मैंने यहां पर एक पैन में तीन से चार चमच तेल गरम कर लिये हैं और अब यह एक वन टीन स्पून लेसन अग्रफ का पेस्ट है जो मैं इसमें आट कर रही हूँ इसी लगभग 30 से 40 स्कंड अच्छे से भूनेंगे इसके रह इसमें अच्छे से खकम हो जाए यह देखिए अच्छे सब भून चुके हैं अब इस प्वाइंट पर मैं इसमें एक बारी कटी हुई प्याज आट करूँगी और इसे मेडियम प्लेन पर मैं अच्छे से डाइट ब्रॉंड करना हुई प्यास को अच्छे से चलाते वे लैसन आराद रख के पेस्ट के साथ लाइट ब्रॉंड कर ले इस वीच लैसन आदरा का रॉय स्मेल भी फटम हो जागा अप्यास भी हमारी अच्की सुनहरी भून जाएगी प्यास हमारी सुरहरी हो चुकी है तो अब मैं इस पॉइंट पर इसमें चिकन एट करूंगी क्योंके बॉनलेस है और इसे मैंने बहुत चोट चोटे पीसेज में डिवाइट किया है इसे अभी मैं तब तक भूनूंगी जब तक ये चिकन को कपी जो हो वाइट मे जाएगी जाए इसे मेडियम फ्लेम पर अच्छे से खुब भूने ये अप्चू के चिकन हमारे खुल अलग अलग हो चुके है और वाइट भी हो गया है तो अब मैं यहां पर कुछ पाइसेज एड करूंगी हाफ टेस्पून मैं खिली पॉडर आड़ कर रही है हाफ टेस्पून गरम मसाला पॉडर आड़ कर रही है और हाफ टेस्पून काली हिच पॉडर आड़ कर रही है अब अब इन सब को अच्छे से मीच्स करते दे पूम अच्छे से जूंब लें अब इस थोड़ा सब इसमें पानी मत डालेएगा अभी तक मैं इसमें पानी नहीं डाले हैं चिकन का तो फुट का दूसर्ज है और मस्कर इसी में अच्छे से गल जाएगा यह देखिए यह अच्छे से भूण चुके हैं अभी मैं प्लेन को इकड़म बिल्कुल लो कर दूँगी और इसे ढखकर लगवाग 5-7 मिनटे से अच्छे से कुप करूँगी बेसिकली मुझे इससे गलाना है इसे पूंती भी चार से पांच मिनटे हो चुके हैं वीवर्स और यह बहुत अच्छा सॉफ्ट और टेंटर ली हो चुका चिकल के पीसे यह देखिए इस तरह से मैं आप इसके पीसे सोड़कर दिखा रही हूँगे बहुत इंदली तूट भी जा रहे है अब मैं यहाँ प अब इन सब को अच्छे से हाई फ्लेम पर मैं भूंडूंगी अच्छे से मिक्स करते हैं और अब मुझे इसमें यह वान टे स्पून योग कॉन फ्लॉर पॉडर है योके मैं खोड़ से पाने में मैंने तक गोल बना लिया है यह इसमें आड़ कर दोगी अब में अच्छे से हाई खनें पर मैं यह इसमें यह दिखे यह बहुत ही अच्छा बूम रुगा है और आप मैं चुले के फ्लेम को बन कर दूंगी और इसे एक बॉल में निकाल दूंगी मैंने यहाँ पेख बॉल में सारे स्टफिंग को निकाल ले अ चृक मैं अट कर रही है अच्छे से मिक्स करें आप अब देखे यह मैंने कुछ प्रेट के स्लाइस लिए है इसे मैं यहां चॉपिंग बॉट पर रखूँगी और इसके सारे किनारी के एजेस को निकाल दूँगी इस तरह से कट करके सारे किनारी के एजेस को निकाल देखूँगी इस तरह से बुरेट के सारे इसके निकाल दूँगी और इसे एक बुरेट में रखते दूँगी इस तरह से साइट से कटिंग करके निकाल दूँगी और दूँगी और दूँगी अब मुझे एक पीस की प्रेट को देना है चॉपिंग कोट पर और इसे बेलन की मदद से खुड़ा प्रेस करते वक्त इस तरह से पलटके भी इसे बेल ले और अब मुझे ये स्टफिंगी इसमें डाल ली है आप अपने के असाब से डाल सकते हैं मैंने आप चाहें तो मैंदे का ग्लू भी बना सकते हैं एक चमच मैदे और पानी का अच्छी से बूल बनाकर इसके ग्लूप बनाकर भी आप इसे स्टिक कर सकते हैं मैं यहाँ पर पानी की मदश्य से चिपकाई एंहें चारो तरफ मैंने पानी डाल लिये हैं अब इसे हथेली पी इस तरह से उठाकर दोनों हांसे इस तरह से दबाऊँगी इस तरह से चारो तरफ से चिपक गया है कोई भी साइट पुला वानी है सब तरफ से चिपक गया है अब इसे मैं एक साइड में रख दूनी इसी तरह से मैं दूसरे पीसेज भी ब्रेट कि दूनी इसे अच्छे से प्रेश करते हुए थोड़ा बेलन नीं दूसरे इस्तर के है और या प्रित है सब्सक्राइब दाल रहे हैं और चाहर थोड़ा थोड़ा पानी टाल करें से खुड़ा सब्सक्राइब कर रहे हैं ताकि आसानी से चिफग जाए कि मुझे इसे पार्सल के शेफ में बनाना है कि इसे हथेरी तूठाएं इस तरह से दोनों हातों से प्रेस कर देखें बहुत असानी से स्टिक हो गया है और अब देखे यह सारे ब्रेट को मैंने अच्छे से स्टिक कर दिया था इसमें स्टॉफिंग डाल करके और नेक्स्स टेप में यहां फे तो अंडे लिया है इसमें मैं थोड़ा सा नमक आड़ कर रही हूं और थोड़ा सा काली मिर्च के पॉडर आड़ कर रही हूं अब इसे अच्छे से फेट लेंगें फॉक के हिल्प से आप चाहें तो यहां पे थोड़ा से दूर्थ भी आड़ कर सकते हैं और अब देखिए एक टिस में इस ब्रेट के उठाओंगी अंडे में इस तरह से मुझे एक हातों से टीप करना हैं और ब्रेट क्रंप्स टे डालकिन दूसरे हाथों से अच्छे सी करूंग्स को इसके उपर दबा दबा दे ताकि ये चारो तरफ अच्छे से ब्रेट क्रंप्स लग जाए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वीवर्स कम से कम 15 मिरिट के लिए भी आप इसे फ्रीज में ज़रूर रखे ताकि अच्छे से सेट हो जाए कि यह दिखिए वीवर्स अब मैं इसे फ्राइ करने जा रही हूं तो मैंने कड़ाई चड़ा के तेल अच्छे से हेट कर लिया है और अब मैं इसे वन बाइवान दो से तीन पीसे इसमें डालोगी घरे घरे डाने अब और अब ही इसे मेडियम फ्लेम पे अच्छे से इसको रेड लाल होने दे यह देखिए वीवर्स अब इन्हें धीरे-धीरे में इसे साइप चेंज करने हैं इस तरह से बहुत स्यादा डिप ब्रॉन नहीं को करना है है हाई फ्लेम पर इसे बस एक साइट के एक मिनट और बहुत ही अच्छे यह और प्रिस्पी फ्राई हो जाते है हाई प्लेम पे और अब मैं इन्हें एक से देड़ मिनट तक और इन्हें फ्राई करूंगी और इसके बार इसे डिशॉट करने हैं यह देखिए वीवर्स अविदम यह बिल्बिल डिशॉट होने कि रेडी है अब इस तरह से टीशू पेपर के निकाल लूँगी ताकि एक्स्ट्रा वाइल जो है वह अच्छे से निकल जाए इसी प्रोसेस से मैं बाकी के सारे ब्रेट पार्सल को फ्राई कर लूँगी बाकी सारे ब्रेट पार्सल फ्राई करके आपको डिश ओट करके दिखाती हूं यह देखिए वेवर्स गर्म गरम ब्रेट पार्सल रेडी है आप भी इस रेसेपी के एक ओर्डिंग अपने घरों पे यह डिश बनाए और इंज्वाए करें बहुती लजीज और कम वक्त में बन जाने वाला यह डिश है अगर आपको हमारी यह रेसेपी पसंद आई हो तो प्लीज अपना फीडबेक हमारी कमेंट बॉक्स में जरूर दें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर अपने फैमली फ्रेंड से जरूर करें तो फिर मिलती हैं एक नई रेसेपी के साथ आप